जय श्रीमन नारायण। जो टिप्पणी मैं देने जा रही हूँ वह रामानुज दास श्रीमन Gattu Venugopalaswamy द्वारा दी गई है। अध्याय 6, आत्म संयम योग, श्लोक 34।
చంచలం హి మనః కృష్ణ ప్రమాధి బలవత్ దృఢం తస్యాహం నిగ్రహం మన్యే వాయోరివ సుదుష్కరం. ఓం.
गीताचार्य श्री कृष्ण परमात्मा अर्जुन सहित हम सभी को आत्म संयम योग की शिक्षा दे रहे हैं। उस प्रक्रिया में अर्जुन श्री कृष्ण परमात्मा से पूछ रहे हैं, हे कृष्ण, मन या मन चंचल, चिड़चिड़ा, मजबूत और शक्तिशाली है। इस मन या मनस में आदतन मामलों में भी स्थिरता का अभाव है। हे कृष्ण, जबकि मैं आपके द्वारा सिखाए गए समान दृष्टि के योग को समझता हूँ, जो यह धारणा है कि सभी आत्माएं ज्ञान में समान हैं और परमात्मा या सर्वोच्च आत्मा के बराबर हैं, मैं इसकी असंगति के बारे में अर्थात इस योग को अपनाने में मेरा अपना मन भी आशंकित है। इतना ही नहीं, मेरा मन मुझे परेशान करता है और मेरा ध्यान कहीं और भटका देता है। ऐसे मन या दिमाग को नियंत्रण करने का प्रयास करना एक नाजुक पंखे के साथ प्रचंड हवा को नियंत्रण करने का प्रयास करने जैसा है। इसलिए क्या आप कृपया मुझे इस बेचैन मन या मन को नियंत्रण करने के लिए कोई तरकीब या साधना बता सकते हैं? अर्जुन के दृष्टिकोण को अपनाते हुए आइए अर्जुन के शब्दों का उपयोग करते हुए श्री कृष्ण परमात्मा से मार्गदर्शन प्राप्त करें।
చంచలం హి మనః కృష్ణ ప్రమాధి బలవదృఢం తస్యాహం నిగ్రహం మన్యే వాయోరివ సుదుష్కరం.
Srimad Bhagavad Gita का संपूर्ण सार श्री कृष्ण परमात्मा द्वारा अध्याय 18 के श्लोक 65 से 70 में आठ कार्य करने के लिए दिया गया है। श्री कृष्ण कहते हैं, मैं उन लोगों से प्रेम करता हूँ जो इन आठ बातों का पालन करते हैं। मैं उन भक्तों की हर तरह से रक्षा करूँगा। श्री कृष्ण परमात्मा द्वारा बोली गई संपूर्ण Bhagavad Gita को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं, करिष्ये वचनम तवा, जिसका अर्थ है, श्री कृष्ण, मैं वैसा ही करूँगा जैसा कि आप कहते हैं। यही कारण है कि श्री कृष्ण ने अर्जुन को सभी प्रकार की सफलताएँ और विजय प्रदान की है। आइए हम परमात्मा को अपना वचन दें कि हम इन आठ कार्यों का पालन करेंगे। परमात्मा को इस शब्द देने से बड़ी कोई पूजा, तप या यज्ञ नहीं है। मैं यह आठ व्रत कहूँगी जो हमें करने चाहिए। आप सब कृपया अपने मन और हृदय में इन पर विचार करें। इस तरह से हम श्री कृष्ण को अपना वचन देते हुए हम सभी श्री कृष्ण के प्रसन्न भरे मुख की कल्पना करें और इस आनंद को महसूस करें। जय श्रीमन नारायण। ये है हमारे आठ वादे। हमारा पहला वादा, हे श्रीमन नारायण, जैसा कि आपने निर्देश दिया है, मैं हमेशा आपका ध्यान करूँगी और आपके बारे में सोचूँगी। हमारा दूसरा वादा, हे श्रीमन नारायण, जैसा आपने सलाह दी है, हमेशा आपका भक्त रहूँगी। हमारा तीसरा वादा, हे श्रीमन नारायण, मैं आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्टि के लिए अपने सभी कार्य करूँगी। हमारा चौथा वादा, हे श्रीमन नारायण, जैसा कि आपने अनुसरण करने के लिए कहा है, मुझे पूर्ण विश्वास है कि मैं आपकी हूँ और मैं हमेशा हाथ जोड़ूँगी और आपको नमस्कार करूँगी और आपकी पूजा करूँगी। हमारा पांचवा वादा, हे श्रीमन नारायण, मुझे आपके शब्द याद आते हैं, माम एकम शरणम व्रजा अठारह छियासठ कि आपने आत्मसमर्पण करने के लिए कहा था। हे श्रीमन नारायण, मैं केवल आपकी शरण में जाती हूँ। हमारा छठा वादा, हे श्रीमन नारायण, मुझे आपके शब्द माँ शुचः अठारह छियासठ याद है कि आप हमें शोक ना करने का आश्वासन दे रहे हैं। मैं अब और शोक नहीं करूँगी। हमारा सातवां वादा, हे श्रीमन नारायण, आपने हमारे लिए Srimad Bhagavad Gita प्रदान करके हम सभी पर कृपा की है और आशीर्वाद दिया है। मैं प्रतिदिन कम से कम एक श्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करती हूँ। हमारा आठवां वादा, हे श्रीमन नारायण, आपने Gita को पूरी मानवता तक पहुँचाया। मैं Gita में आपके दिव्य शब्दों को उन भक्तों तक पहुँचाने की कोशिश करूँगी जो Gita से अपरिचित हैं।
हमने अभी अभी परमात्मा से अपने आठ वादे किए हैं। श्रीमन नारायण को हर दिन यह वचन देना कि हम वही करेंगे जो वे स्वयं कहते हैं, अपने आप में एक महान पूजा है। आइए हम अपने अडिग विश्वास के साथ उन्हें अपना वादा दें। हे श्रीमन नारायण, जैसा आप कहते हैं मैं वैसा ही करूंगी, जैसा आप चाहते हैं मैं वैसा व्यवहार करूंगी और केवल आपके लिए काम करूंगी। श्रीमन नारायण करिष्ये वचनम तवा, जिसका अर्थ है श्रीमन नारायण मैं आपके निर्देशों के अनुसार कार्य करूंगी। सर्वम श्री कृष्णा अर्पणमस्तु। जय श्रीमन नारायण।
చంచలం హి మనః కృష్ణ ప్రమాధి బలవత్ దృఢం తస్యాహం నిగ్రహం మన్యే వాయోరివ సుదుష్కరం. ఓం. చంచలం హి మనః కృష్ణ ప్రమాధి బలవదృఢం తస్యాహం నిగ్రహం మన్యే వాయోరివ సుదుష్కరం. శ్రీమన్నారాయణ Karishye Vachanam Thava. సర్వం శ్రీకృష్ణార్పణమస్తు. జై శ్రీమన్నారాయణ.
जय श्रीमन नारायण। सभी भक्तों से विशेष निवेदन, हमारे जीवन में सभी चीज़ों में हम तत्काल और प्रभावी परिणाम चाहते हैं। इसे प्राप्त करने के लिए प्रतिदिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायण अस्त्रम पढ़ें। नारायण अस्त्रम प्राप्त करने के लिए नारायण अस्त्रम वेबसाइट पर जाएं जो www.narayanastram.org है और पंजीकरण में अपना नाम और ईमेल प्रदान करें। आपके द्वारा प्रदान किए गए ईमेल पर आपको एक नारायण अस्त्रम पीडीएफ प्राप्त होगा। पीडीएफ में एक रामायण श्लोक, एक Gita श्लोक और एक विष्णु नाम है। इन तीनों को मिलाकर नारायण अस्त्रम कहा जाता है। प्रत्येक व्यक्ति को इन श्लोकों का भिन्न संयोजन प्राप्त होता है। जब हर कोई चौबीस हजार भक्तों के साथ प्रतिदिन अपने नारायण अस्त्रम को पढ़ता या सुनता है, संपूर्ण रामायण पारायण का एक दौर, Srimad Bhagavad Gita पारायण के तैंतीस राउंड, श्री विष्णु सहस्त्र नाम स्तोत्र पारायण के चौबीस राउंड हर रोज पूरे होते हैं। यह एक ऐसा उल्लेखनीय और असाधारण परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से निकलता है। इसलिए आप और आपके परिवार के सदस्य तुरंत जाकर अपना नारायण अस्त्रम प्राप्त करें। जय श्रीमन नारायण।